Hello friends, welcome to nursing study. आज का हमारा टॉपिक है body organization and related term. Body organization means कैसे एक human body डेवलप हो रही है, यानी कि कैसे एक human body, हमारी एक बॉडी है, ठीक है, human body है, तो वो कैसे बन रही है, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर के हमारा जो पूरा स्ट्रक्चर बॉडी का बनता है वो किस टाइप से बन रहा है, कैसे कैसे उसमें डेवलपमेंट हो रही है, कैसे एटम से लेकर के एक ऑर्गेनिज्म जो डेवलप होता है, तो ये आता है हमारा Body Organization में। और इसके बाद इससे रिलेटेड टर्म्स क्या होती हैं, ठीक है, जैसे एनाटमी क्या होता है, फिजियोलॉजी क्या होता है, तो ये हमारा पूरा आ जाता है body organization and related terms में। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देखेंगे कि किस तरह से एक human body जो है वो डेवलप हो रही है, तो इसको हम थोड़ा सा स्क्रीन को बड़ा करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो हमारी human body है वो सबसे पहले क्या होता है human body में, कैसे डेवलप होती है, फर्स्ट स्टेप क्या होता है, तो सबसे पहले जो होते हैं वो होते हैं एटम्स होते हैं जो कि चेंज होते हैं स्मॉल मॉलिक्यूल्स में। तो यहाँ पर आप देखेंगे एटम्स जो हैं वो चेंज हुए मॉलिक्यूल्स में, मॉलिक्यूल्स आगे नेक्स्ट स्टेप में चेंज हुए ऑर्गेनलीज, ठीक है, ऑर्गेनली बनी है, ऑर्गेनलीज ने सब इकट्ठी होकर के ऑर्गेनली क्या बनाया, एक cell बनाया। cell ने क्या किया, ठीक है, cell के अंदर क्या बना, टिश्यू बना, यानी कि काफ़ी cell बन गए, वो cell जो है वो इकट्ठे हुए और फिर क्या है, एक टिश्यू बनाया। टिश्यू ने आगे क्या किया है, ऑर्गन बनाए हैं। ऑर्गन मीन्स जो हमारा हार्ट है, लंग्स हैं, ठीक है, तो क्या है, ऑर्गन डेवलप किए। अब ऑर्गन से क्या बना, हमारा पूरा बॉडी सिस्टम बना। बॉडी सिस्टम जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर आप देखेंगे पूरा बॉडी सिस्टम कैसे कैसे बना है। हार्ट बने हैं, लंग्स बने हैं, ठीक है, pancreas, stomach, large intestine, small intestine, और हमारा जो स्केलेटन सिस्टम है, ठीक है, और उसके ऊपर हमारी जो स्किन है, तो एक पूरा ऑर्गन्स ने क्या किया, पूरा एक बॉडी सिस्टम जो है वो रेडी कर दिया। तो उसके बाद सिस्टम बनने के बाद उसके बाद क्या हुआ, ऑर्गेनिज्म। इसे हम पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिज्म जो है वो तैयार किया है। तो यहाँ पर इस तरह से बनता है हमारा Body Organization, ठीक है, यानी कि कैसे कैसे बना है। सबसे पहले एटम्स बने हैं, उसके बाद एटम्स चेंज हुए मॉलिक्यूल्स में, मॉलिक्यूल्स बने हैं ऑर्गेनली में, ऑर्गेनलीज इकट्ठी होकर के एक cell बनाती हैं और cell बनाते हैं टिश्यू, टिश्यू बनाते हैं ऑर्गन, और ऑर्गन से बनता है एक पूरा बॉडी सिस्टम, और बॉडी सिस्टम से बनता है एक ऑर्गेनिज्म, यानी कि एक जो मे जो human body होती है, ठीक है। अब यहाँ पर हम कुछ टर्म्स देख लेते हैं, ठीक है, बॉडी से रिलेटेड कुछ टर्म्स यूज़ की जाती हैं Body Organization से। सबसे पहले एक टर्म यूज़ की जाती है एनाटमी। एनाटमी मीन्स बॉडी का स्ट्रक्चर, ठीक है, बॉडी का स्ट्रक्चर मीन्स जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं, ठीक है, और हमारी जो बोन्स हैं, चाहे वो लंग्स हैं, हार्ट है, ठीक है, तो ये सारा क्या है हमारा फिजिकल स्ट्रक्चर में आ जाता है। एनाटमी यानी कि स्ट्रक्चर, फर्स्ट ईयर में जब आप पढ़ते हैं एनाटमी एंड फिजियोलॉजी दोनों चीज़ें आप पढ़ते हैं। एनाटमी में क्या होता है, स्ट्रक्चर, जैसे कि हार्ट जो है वो कैसे बन रहा है, और इसी तरह से जो सेकंड टर्म आती है इसमें फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी मीन्स हार्ट कैसे फंक्शन कर रहा है, वर्क कैसे कर रहा है हार्ट। तो एनाटमी में क्या हुआ, हमने उसका स्ट्रक्चर पढ़ा है कि उसके अंदर, हार्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं और कैसे वो बन रहा है। जैसे टिश्यू, टिश्यू से वो क्या बना, एक ऑर्गन बना, हार्ट बना, हार्ट जो है उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है, वेन्स हैं या उसमें आर्टरीज़ हैं, तो सारी चीज़ें, ठीक है, जो हार्ट के लिए उसको फंक्शन करने में जो हेल्प कर रही हैं, जो चीज़ें हैं, वो हम इसमें पढ़ते हैं एनाटमी में, यानी कि उसका पूरा स्ट्रक्चर हम पढ़ते हैं। उसके बाद फिजियोलॉजी में क्या आता है कि वो कैसे फंक्शन करता है, जो उसके अंदर वेन्स हैं, जो आर्टरीज़ हैं, वो कैसे फंक्शन करेंगी। तो ये दोनों होती है हमारी एनाटमी एंड फिजियोलॉजी। नेक्स्ट इसमें आ जाता है each level of organization in the body built on the next form of large structure, यानी कि यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर यही बताया गया है कि हर एक जो लेवल होता है, अगर हमारी बॉडी बन रही है तो हर एक लेवल के अकॉर्डिंग बनता है, ठीक है, और जो लेवल है वो क्या है, बढ़ता चला जाता है। जैसे कि आप देखेंगे एटम्स जो है कितने छोटे होते हैं, वो हम ऐसे जो है अपनी नॉर्मल आई से नहीं देख सकते हैं, वो हम माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर के थ्रू ही देख सकते हैं। तो एटम से थोड़ा सा बड़े लेवल पर आया तो मॉलिक्यूल्स बने, ठीक है, उससे बड़े लेवल पर आए तो क्या है, ऑर्गेनलीज बनी, उससे नेक्स्ट लेवल पर आए तो cell बने। तो देखिए आप खुद आप देख सकते हैं कि कैसे जो है वो लेवल जो है वो कैसे बिल्टअप होता चला जाता है, यानी कि स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, लार्ज होता चला जाता है। एटम से लेकर के और ऑर्गेनिज्म तक देखिए, और एटम्स जो हैं वो कितने बड़े हो जाते हैं, यानी कि पूरा एक ऑर्गेनिज्म जो है वो बना लेते हैं। तो यहाँ पर लास्ट पॉइंट में यही बोला गया है कि जो हर एक लेवल है वो आगे आगे जैसे जैसे बिल्टअप होता चला जाता है वो स्ट्रक्चर जो है वो बड़ा होता चला जाता है। तो इस तरह से एक Body Organization जो है वो बिल्टअप होता है और इससे रिलेटेड हमने टर्म्स पढ़ी हैं। तो यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। तो कई बार जैसे कि आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में पूछा जाता है, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि लेवल ऑफ Body Organization क्या होता है, कि कैसे एक human body जो है वो बनती है। तो आपने ये सिंपल स्टेप में आप इसमें बता सकते हैं, ठीक है, वो भी आप बता सकते हैं, जैसे कि एटम से मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल से और जो है ऑर्गेनलीज, तो इस तरह से भी आप ये बता सकते हैं पूरा स्टेप। अगर आप शॉर्ट्स में बताना चाहें तो कि कैसे एक ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बनता है, तो आप सिंपल वर्ड्स में बता सकते हैं कि cell form a tissues, tissue forms Organs, organ form system and system form the whole body है, ठीक है। यानी कि क्या हुआ यहाँ पर, cell ने क्या किया, टिश्यू बनाए हैं, टिश्यू ने ऑर्गन्स बनाए हैं और ऑर्गन्स ने पूरा एक सिस्टम बनाया है, ठीक है, यानी कि पूरा बॉडी सिस्टम बनाया है और, अ, बॉडी सिस्टम ने क्या किया है, एक पूरी स्ट्रक्चर बना दिया है, यानी कि पूरा, अ, human body जो है वो बना दी है। तो इस तरह से Body Organization जो है वो बिल्टअप होती है, यानी कि बॉडी जो है वो बनती है। तो जब भी आपसे कभी भी पूछा जाए तो Body Organization क्या होता है, कैसे बनता है, तो आप इस तरह से बता सकते हैं। तो जैसे कि cell का एक प्रॉपर वीडियो जो है ऑलरेडी अपलोड है मेरे चैनल पर, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के वहाँ पर एनाटमी एंड फिजियोलॉजी का अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप cell का एक पूरा टॉपिक जो है उसमें देख सकते हैं। उसमें ये सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं, कैसे कैसे जो है एटम्स जो है मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं, मॉलिक्यूल्स से कैसे पूरा स्ट्रक्चर जो है मैं वहाँ पर समझाया हुआ है। तो कुछ भी डाउट हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी आपके डाउट्स को क्लियर करने की। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.